खलो टो एब्रिवन वीडियो में आप सभी को हावदिक्षागत दोस्तों इस चैनल में इंसानी स्वास्थ के विशे में लावदायक जानकारियां प्रस्तूर किया जाता है आज हम इस वीडियो में कुछ खाद्यपदार्थ जो घुटनों के दर्द को प्राकरतिक रूप से ठीक करने में मदद करते हैं उनके विशे में चर्चा करने जा रहे हैं घुटनों का दर्द एक आम शिकायत है जो हर उम्रे के लोगों को प्रभावीत करती है घुटनों का दर्द किसी भी चोट के कारण हो सकता है जैसे लिगामेन का तूटना या कार्टिलेज का फटना गठिया, गाउट और संक्रमन जैसे चिकित स्थितियां भी घुटनों के दर्द का कारण बन सकते है कई प्रकार के छोटे घुटने के दर्ध में खुद की देखवाल खान-पान तथा उपायों से अच्छी प्रतिक्रिया मिलते हैं फिजियो थेरापी और घुटने के ब्रेसिज भी दर्ध से रहत दिलाने में मदद कर सकते हैं हालांकि कई प्रकार के छोटे घुटने दर्द के मामले में रोज मर्रा के खान पान से भी निजात पाया जा सकता है तो आईए अब कुछ वैसे खाद्दे पदार्थों के उपर चर्चा करते हैं जो घुटनों के दर्द को प्राकरतिक रुप से ठिक करने में मददगार साविद हो सकते है सभी को भली भाती पता है कि अच्छी द्रिष्टी पाने के लिए बर्षों से गाजर खाने की सलहा दी जाती रही है हालांकि गाजर में इसके अलावा और भी बहुत कुछ उपलब्ध होते हैं घुटने के दर्द से राहत पाने के लिए गाजर का सेवन करना एक पुराना चिनिया उपचार पद्धती है यह प्रभावी इसलिए है की गाजर विटामिन ए और बीटा कैरोटीन से भरपूर होती है जो की मजबुत सुजन रोधी योगिक है गाजर से सर्वोत्तम लाब प्राप्त करने का सबसे अच्छा तरीका यह है की उन्हें पका कर खाया जाए आलांकी कुछ लोगों को उन्हें पकाया हुआ पसंद नहीं है यदि ऐसा है तो इसे कच्चा भी खाया जा सकता है इन्हें रोजाना दो बार खाने से घुटनों का दर्द काफी हद तक कम हो जाएगा नमबर दो ठर्मेरिक हल्दी यदि हम करी के बड़े शवकिन हैं तो हमें यहाद जानकर खुशी होगी कि हम पहले से ही अपने घुटनों पर एक बड़ा उपकार कर रहे हैं हल्दी में भारी मात्रा में कर्क्यूमीन होता है कर्क्यूमीन का उपयोग सदियों से चिकित्सा में किया जा रहा है बिशेश रूप से हरवल में क्योंकि इसमें सुजन रोधी छमता होती है इसे खाने से घुटनों के दर्द और किसी अन्य प्रकार के दर्द नाग जोड का खतरा काफी कम हो जाएगा दर्द को ठीक करने के इसकी छमता लगभग ब्रूफेंड आदी जैसे एनलजेसिक के समान है जब एपल साइडर विनेगर के बारे में सोचते हैं तो सलाट ड्रेसिंग शायद सबसे पहले चीज होती है जो दिमाग में आती है हालांकि सेब के सिरके का उपयोग घुटनों के दर्द से राहत पाने के लिए किया जा सकता है चाहे इसे पीना चाहे या दर्द वाले जगहा पर लगाना चाहे दिन में कम से कम दो बड़े चम्मच एपल साइजर विनेगर पीना बहुत फाइदे मन्थ है क्योंकि इससे घुटनों के आसपास सुजन पैदा करने वाले बिशक्त पदार्थों को घुलने में मदद मिलेगी सेब के सिरके कुछ जएतुन के तेल के साथ मिला कर कम से कम एक सपताहा तक दिन में एक बार या दो बार अपने घुटनों पर इसके मालिस करने से घुटनों की दर्ध में काफी फाइदा होती है अदरक एक और बहतरीन होजन है जिसे हम या तो खा सकते हैं या अपने दर्द वरे और कोमल घुटनों पर रगड़ सकते हैं अदरक का न केवल स्वाद अच्छा होता है बलकि इसकी खुश्बू भी बहुत अच्छी होती है अदरक में जिंजरोल नामक एक सक्रिय तक तो होता है जो एक मजबूत सुजंदरूधी पदार्थ है आज के तारिख में कुछ पुर्व निर्मित अदरक के तेल भी बाजार में उपलग्द है जिन्हें सीधे अपने सुजे हुए घुटनों पर लगा सकते हैं नमर पांच वालनट्स अखरोट ओमेगा थ्री फैटी एसीड और एंटी आक्सिडेंट से भरपूर होने के मामले में अखरोट स्पष्ट रूप से सबसे उपर है यदि घुटनों के दर्द से राहत पाना चाहते हैं तो अखरोट और भी आदर्स माना जाता है इस तथ्य के बावजूत की अखरोट में कैलोरी की मात्रा अधिक होती है इसे नियमित रूप से खाने से जंग फूट खाने की इच्छा भी कम हो जाती है यूँ तो अखरोट खाने से वजन घटाने में मदद मिलती है इसे इस तरह भी देख सकते हैं कि वजन कम करना दर्दनाग घुतनों पर तनाप को कम करने का एक शानदार तरीका है जब बाहर सर्षों का तेल खरीद रहे है तो हमें सावधान रहना चाहिए कि मिलावट वाले सर्षों का तेल खाने से बचें शुद्ध सर्शों का तेल हो तो इसे जैतुन के तेल या नारियल के तेल के साथ मिला सकते हैं और फिर इसे अपने दर्दवाले घुतनों पर मालिश कर सकते हैं सुजन के मामले में अधीक लाब पाने के लिए सरसों के तेल में कुछ प्याज और कुछ लहसुन को भून लें क्योंकि ये दोनों एलिसीन से भरपूर हैं जो सुजन रोधी गुणों से भरपूर होते हैं तो दोस्तों इस प्रकार घुटने के दर्द के मामले में बिविन खाद्य पदार्थों से भी निजात पाया जा सकता है इसमें स्वास्थे पर किसी भी प्रकार के साइट इफेक्ट्स ना होने के वज़ा से इसे एक बार आजमा कर देखने में कोई हर्ज नहीं है तो जरूर आजमा कर देखिएगा जल्द ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए इजाज़त चाहेंगे नमस्ते सब का बला हो